Hello student, Ramratan study YouTube channel में आपका स्वागत है। परसेंटेज में आज हम मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्नों को हल करेंगे जो चुनाव संबंधी प्रश्न होंगे, और इस चुनाव संबंधी प्रश्नों में हम एक अच्छे लेवल के प्रश्नों को जो कठिन श्रेणी में आते हैं उन कठिन प्रश्नों को हम जल्दी कैसे सॉल्व करें या उनका करने का सही तरीका क्या होगा कि उन प्रश्नों को हम एक बार में सही आंसर कैसे निकालें और कम से कम कैलकुलेशन हमें करना पड़े। तो चुनाव संबंधी जो कठिन टाइप के प्रश्न होते हैं जो बहुत हर किसी को नहीं आते करना, ठीक है, सरल तो हर कोई कर लेता है, तो आज हम उन प्रश्नों को हल करेंगे और एक नए अंदाज और नए तरीके से वो हम प्रश्नों को हम फ्रैक्शन मेथड से करेंगे। एक बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट होगा, नया तरीका होगा और इसमें हम हर टाइप के प्रश्नों को हल करेंगे, ठीक है। तो आप यदि चाहते हैं कि चुनाव संबंधी प्रश्न हमारे सही तरह से बिल्कुल क्लियर हो जाएं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और ठीक है, तो इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए, इसमें हमने हर टाइप के प्रश्नों को रखा है। तो आइए देखते हैं अगले नंबर का क्वेश्चन। इससे पिछले वीडियो में हम 138 तक प्रश्नों को हल कर चुके हैं, आज हम उससे आगे प्रश्नों को हल करेंगे। तो देखते हैं जरा एक सौ उनतालीस, एक सौ अड़तीस के बाद देखिए एक सौ उनतालीस, एक सौ उनतालीस नंबर का प्रश्न क्या कह रहा कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार ने भाग लिया, दो लोग हैं कोई चुनाव में, ठीक है, 20% वोट अवैध घोषित हो गए। तो जरा समझिए कि वोट डलते कैसे हैं, तो जरा समझिए, मान के चलो पहले होती कुल वोट कि कुल वोट कितने डले, उन वोट कितने डले। अब वोट तो मान के चलो वोट कुल वोट डलते हैं, कुल वोटों में से हमारे दो टाइप के वोट होते हैं, एक तो वैध होते हैं और एक क्या होते हैं, अवैध होते हैं, ठीक है। यानी कुल वोट जितने वोट डले होंगे उन वोटों में से हमारे वैध वोट होते हैं और अवैध, वैलिड और इनवैलिड। और जो हार जीत होती है जिससे हमें पता चलता है, जो निर्णय होता है कि कौन जीता कौन हारा, वो हमारे वैध वोटों में से होता है, ठीक है ना। वैध वोटों यानी दो लोग ए और बी, दो लोग दो प्रत्याशी हैं ए और बी, हार जीत किससे होता है? वैध वोटों में से। तो समझिए कुल वोट कितने डले, जितने भी वोट डले होंगे उन वोटों में से वैध होंगे और क्या होंगे? अवैध होंगे। मान लो सौ वोट डले तो जरूरी थोड़ी ना है कि सौ के सौ ही वैलिड वोट हों। सौ में से यदि अस्सी परसेंट वैध हो गए तो बीस परसेंट क्या हो गए? अवैध हो गए। लेकिन वोट तो डाले कितने लोगों ने? सौ लोगों ने वोट डाले, सौ लोगों में से बीस तो अवैध हो गए यानी इनवैलिड हो गए, तो वैध कितने होंगे? अस्सी, यानी सही वोट कितने डलेंगे? अस्सी। अस्सी वोट तो डले गए, लेकिन अस्सी में अब हमें ये निर्णय करना है कि हार वाले, जीतने वाले को और हारने वाले को कितने मिले। तो इसी आधारित पर हम प्रश्नों में हम समझाएंगे बहुत क्लियर तरीके से, ठीक है। तो अभी तो हमने बता दिया, आगे देखे जरा। एक चुनाव में दो उम्मीदवार ने भाग लिया, बीस परसेंट वोट अवैध घोषित हो गए। हम इसको करेंगे फ्रैक्शन मेथड से। तो जरा समझिए, बीस परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है? एक बटे पाँच, यानी हमने माना कुल वोट आपके कितने हैं, आपके शहर के या गांव में या जगह के कुल वोट है, उसकी जनसंख्या, वहाँ के वोट कुल कितने वोट हैं? पांच वोट हैं। पांच वोट कुल वोट है पाँच, पाँच में से पांच वोटों का बीस परसेंट, पाँच का बीस परसेंट यानी एक क्या हो गया? अवैध हो गया। कुल वोट कितने हैं? पाँच, पाँच में से एक अवैध हो गया, इनवैलिड हो गया, तो बताइए वैध हमारे कितने वोट हो जाएंगे? वैध हो जाएंगे चार वोट। अब जो दोनों प्रत्याशी को वोट मिलेंगे वो हार जीत होगी, वो वैध वोटों से होता है। हार और जीत किससे पता चलता है? वैध वोटों से। कुल वोट कितने हैं? पाँच, पाँच का बीस परसेंट यानी एक अवैध हो गया, तो वैध कितने हो जाएंगे? चार। अब हार जीत दो प्रत्याशी हैं, एक ए है और एक कौन है? बी, ए और बी। और जीतने वाले को सत्तर परसेंट वैध मतों का प्राप्त होता है। जीतने वाले को कितना मिला? सत्तर परसेंट, यानी इसको मिला यदि सत्तर परसेंट तो बताओ इसको कितना मिला होगा? तीस परसेंट मिला होगा, ठीक है ना। इसको मिला सत्तर परसेंट, इसको कितना मिला है? तीस परसेंट मिला है, ठीक है। और वह ए को कितना मिला? सत्तर परसेंट, बी को कितना मिला? तीस परसेंट। किसका सत्तर परसेंट? वैध यानी चार का इसको मिला सत्तर परसेंट, इसको चार का कितना मिला? तीस परसेंट। तो यहाँ परसेंट हटाएंगे नीचे कितना आ जाएगा? सौ। यहाँ हटाएंगे नीचे कितना आ जाएगा? सौ, ठीक है ना। या परसेंट से परसेंट रहने दें हम, ठीक है। तो भी हम यहाँ अब देखो जरा, ठीक है, यदि हम यहाँ से या तो हमें चार ना भी लिखे चार यहाँ से, तो हम इसमें से कितना आ जाएगा जी, हमारा आया कितने परसेंट? सीधे सीधे आ जाएगा चालीस परसेंट।
यानी ए को मिले यदि सत्तर परसेंट, बी को कितना मिला तीस परसेंट, तो ए कितने परसेंट वोटों से जीत गया? चालीस परसेंट वोटों से जीत। किसका चालीस परसेंट? वैध मतों का चालीस परसेंट। वैध कितने? चार। इसको चार का चालीस परसेंट वोटों से जीता, लेकिन चार का चालीस परसेंट वोटों से नहीं जीता। कितने वोटों से जीता ये? ये चौंसठ सौ वोटों से जीता। तो यहाँ से परसेंट हटाएंगे, नीचे कितना आएगा सौ, ये से एक कट गया, तो चार चौके हो गया सोलह और सोलह चौके चौंसठ, यानी एक बटे दस बराबर यहाँ कितना आएगा चार सौ। तो यहाँ इसका गुणा हो जाएगा, तो वैध वोट हमारे या एक यूनिट का मान कितना आ जाएगा जीरो, चार हज़ार आ जाएगा। एक यूनिट बराबर चार हज़ार, तो हमारे कुल वोट, कुल वोट पूछा गया है, तो कुल वोट पूछा गया तो कितने से गुणा करा देंगे, चार हज़ार से गुणा करा देंगे, तो कितना हो जाएगा ये बीस हज़ार। यानी कुल वोट कितने हो गए बीस हज़ार। अब यदि कुल वोटों का बीस हज़ार, अगर आपसे अवैध पूछा जाए तो एक यूनिट बराबर चार हज़ार, तो अवैध कितने यूनिट, एक यूनिट, तो इसमें हम कितने का गुणा करा दें चार हज़ार का, तो हमारे अवैध कितने हो जाएंगे चार हज़ार वोट। ठीक है, अवैध हो जाएंगे हमारे चार हज़ार वोट। अब देखिए जरा बात को यहाँ पर, अगर आपसे वैध पूछा जाए तो एक कितना है चार, तो यहाँ चार है, इसमें कितने से गुणा करा देंगे, तो यानी हमारे हो जाएंगे सोलह हज़ार। वैध वोट कितने आ जाए सोलह। अगर हम आपसे पूछें कि बी को कितना वोट मिला, तो बी को मिला है तीस परसेंट, तो किसका तीस परसेंट, इसका चार सोलह हज़ार का तीस परसेंट, क्योंकि वैध का ना, तो सोलह हज़ार का हम कितना कर दें तीस परसेंट। ठीक है, और अगर हमें ए को कहा जाए इसको कितने वोट मिले, तो सोलह हज़ार का इसका कितना कर दें सत्तर परसेंट कर दें। ठीक है, तो जो हमारा हार जीत अंतर आएगा तो वो हमें पता चल जाएगा चौंसठ सौ वोटों से जीता। मतलब एक ही प्रश्न से सारे आंसर कैसे निकालें वो देखिए। तो आपसे पूछा गया है कि कुल वोट कितने हैं, तो वो आपका कुल वोट कितने हैं बीस हज़ार, ये हमारा हो जाएगा आंसर। अगला देखें जरा एक सौ चालीस नंबर का प्रश्न, एक सौ चालीस नंबर का प्रश्न देखो, एक चुनाव में दो विद्वानों ने भाग लिया, एक चुनाव में दो प्रत्याशी या दो विद्वानों ने भाग लिया, बीस परसेंट लोगों ने वोट नहीं डाले। कंडीशन देखिए क्या होती है, मान लो कोई शहर है, ठीक है, कोई शहर है, उस शहर की जनसंख्या मान के चलो कितनी है दस हज़ार है। अब मान लो किसी शहर की जो मतदाताओं की संख्या कितनी है दस हज़ार। पहले हम समझाएंगे, कॉन्सेप्ट आपकी क्लियर करेंगे ताकि एक बार में क्वेश्चन सही तरह से समझ में आ जाए। कोई शहर है, उस शहर की जनसंख्या कितनी है दस हज़ार है। दस हज़ार वहाँ पर प्रत्याशी हैं जिनको वोट डालना आता है, वो कितने लोग हैं जो वोट डालते दस हज़ार है। अब बताइए मुझे दस हज़ार लोग हैं तो क्या दस हज़ार में से दस ही हज़ार वोट डाले हैं? ऐसा नहीं हो सकता। कुछ प्रत्याशी ऐसे होंगे जो वोट नहीं डालेंगे, दो नहीं डालें, तीन नहीं डालें, दस नहीं डालें, दस हज़ार के दस हज़ार तो किसी कंडीशन में वोट डाल ही नहीं सकते हैं। ठीक है, कुल वोट कितने हैं आपके दस हज़ार। अब दस हज़ार में से डाले गए वोट, डाले गए वोट, ठीक है। पहले तो उस शहर की जनसंख्या कितनी, दस हजार। दस हजार में से कितने वोट डाले गए वोट, अब वोट डाले गए, बोले वोट डालेंगे तो दो टाइप के बटेंगे। अब वोट तो डले हैं लेकिन उन वोटों में वैध होंगे और क्या होंगे हमारे, अवैध होंगे, ठीक है। कोई कुल संख्या कितनी है, मान के चलो दस हजार है और वोट डले कितने हजार, नौ हजार वोट डल गए। कितने वोट डल गए, नौ हजार वोट डाले। अब नौ हजार में से हमारे, अब नौ हजार तो वोट डले, जरूर तो ना कि नौ के नौ हजार वोट सही डल जाए। कुछ ऐसे होंगे कि जल्दी जल्दी में उल्टा सीधा बटन दबा दिया जो इनवैलिड हो जाते हैं, ऐसा भी तो होता है ना। तो शहर की जनसंख्या कितनी है, दस हजार है। दस हजार में से वोट डालने कितने आए, नौ हजार। नौ हजार में से हमारे आठ हजार हमारे क्या हो गए, अभी हम कौन सा समझा रहे, आठ हजार हो गए वैध वोट यानी सही, और एक हजार क्या हो गए, अवैध हो गए। अब जो हार जीत जो वोटों का निर्णय वो किससे चलता है, वैध वोटों से। अब दो प्रत्याशी ए और बी, अब ए को जो वोट मिलेगा वैध वोट का यानी वैध मतों का, इसको मिल जाए, मान के चलो नब्बे परसेंट मिल जाए, तो इसको कितना मिलेगा, दस परसेंट मिलेगा। तो जी कितने परसेंट वोटों से जीत जाएगा, अस्सी परसेंट वोटों से। किसका अस्सी परसेंट, वैध का, यानी आठ हजार का कितने परसेंट, अस्सी परसेंट, ठीक है। तो इस तरह से आपका चुनाव वाले प्रश्नों को हल किया जाता है कि कुल वोट कितने हैं, जितने भी वोट हों। अब वो सवाल में यहाँ से स्टार्ट कर सकता है या फिर यहाँ से स्टार्ट कर सकता है या वैध परसेंट, ठीक है। इस तरह का स्ट्रक्चर बनता है। और यदि आप बिल्कुल सही तरह से क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं तो आप इसी स्ट्रक्चर को आप अपनाइए, इससे क्वेश्चन आपके बहुत आसान तरीके से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। शहर में कुल कितने वोट हैं, फिर उसमें से कितने लोगों ने डाले, जितने डाले उसमें से वैध हमारे कितने हैं, अवैध कितने हैं, और जो हार जीत होती है वैध मतों का होता है। अब उसमें से कितने परसेंट इसको मिला और कितने परसेंट इसको मिला। तो आइए चलते हैं सवालों पर। सवाल में देखिए क्या कह रहा है, एक सौ चालीस नंबर का क्वेश्चन, एक चुनाव में दो विद्वानों ने भाग लिया, बीस परसेंट लोगों ने मत नहीं डाले। तो देखिए जरा बीस परसेंट फ्रैक्शन क्या होती है, एक बटे पाँच। आप इन प्रश्नों को सौ मान के कर सकते हो, हजार मान के कर सकते हो, एक्स मान के कर सकते हो, वाई मान के कर सकते हो, लेकिन जो सही तरीका या जल्दी आंसर कैसे निकले वो हम कराएंगे फ्रैक्शन मेथड से। हर टीचर का अलग अलग पढ़ाने का तरीका होता है, कोई किसी तरह से कराते, लेकिन इस तरह से आप करोगे तो आपके क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। देखिए बीस परसेंट लोगों ने मत नहीं डाले, बीस परसेंट लोगों ने मत नहीं दिया, बीस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे पाँच, तो कुल वोट कितने हैं, पाँच। कुल वोट हो गए पाँच, पाँच का बीस परसेंट यानी एक ने क्या नहीं डाले, वोट नहीं डाले, ठीक ना।
बीस परसेंट लोगों ने आ, लोगों ने मत नहीं दिया, ठीक है। तो मत कितने, वोट कितने डाले, वोट डाले, वोट डाले कितने, चार, ठीक है, चार वोट डले। अब वोट डले चार, अब चार वोटों में हमने क्या बताया था, एक तो वैध होते हैं और क्या होते हैं, अवैध। यानी उस शहर की कुल आबादी कितनी है, पांच लोग हैं, पांच लोग तो हैं, पांच लोगों में से एक लोगों ने वोट नहीं डाले, या हम ऐसे बोल सकते हैं पांच का बीस परसेंट लोगों ने वोट नहीं, तो कितना नहीं, एक ने वोट नहीं डाले, तो डाले कितने वोट, वोट कितने डाले, चार लोगों ने वोट डाले। अब चार वोट डाले तो चारों के चार जरूर थोड़ी ना कि वैध होंगे, तो चार वोटों का अवैध कितने हो गए, अवैध साढ़े बारह परसेंट, बारह से एक बटे दो परसेंट। इसकी फ्रैक्शन क्या होती है, एक बटे आठ। एक बटे आठ क्या हो गए, अगर एक बटे आठ क्या हो गए, अवैध, एक बटे आठ हो गए अवैध, तो वैध कितने हो जाएंगे, आठ में से एक कम कर दो तो सात बटे आठ क्या हो जाएंगे, वैध हो जाएंगे। वैध कितने हो जाएंगे, सात बटे आठ। फिर से सुनिए, साढ़े बारह परसेंट फ्रैक्शन एक बटे आठ, यानी एक बटे आठ यदि अवैध है तो वैध कितने हो जाएंगे, आठ में से एक कम कर दो सात बटे आठ, तो वैध कितने हैं, सात बटे आठ, अवैध कितने हो गए, एक बटे आठ। किसका होते हैं, डाले गए वोटों का, ये है चार का कितना, सात बटे आठ, ये चार का कितना है, एक बटे आठ, तो चार दूनी आठ यानी सात बटे दो, और ये हो जाएगा एक बटे दो, ठीक है ना। अब वो कह रहा कि यहाँ पर <clears throat> और वैध मतों का साठ परसेंट मत प्राप्त हुआ और बयालीस सौ वोटों से जीत गया। अब वैध कितने, सात बटे दो, अब इसमें एक ए व्यक्ति है और एक कौन है, बी, इसको मिले साठ परसेंट, तो इसको कितने मिले होंगे, सॉरी चालीस परसेंट, इसको मिले होंगे चालीस परसेंट। यदि ए को मिले साठ परसेंट तो बी को कितना मिला होगा, चालीस परसेंट। ये कितने परसेंट वोटों से जीत गया, ये जीत गया बीस परसेंट वोटों से। किसका बीस परसेंट, वैध मतों का बीस परसेंट, यानी सात बटे दो का बीस परसेंट, और बीस परसेंट फिक्सन क्या होती है, एक बटे पाँच, यानी सात बटे दो का बीस परसेंट एक बटे पाँच, और इसका कितना दे रखा है, बयालीस सौ, तो हो जाएगा सात से काटो सात छंग बयालीस, ये कितना आ जाएगा छः सौ, और पाँच दूनी दस, एक यूनिट बराबर दस, तो इसमें दस का गुणा करा देंगे तो आपका यहाँ से आ जाएगा एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा छः हज़ार, एक यूनिट बराबर कितना आ जाएगा छः हज़ार। और पूछा है कुल मतों की संख्या, तो एक यूनिट बराबर छः हज़ार, तो कुल मत कितने थे पाँच यूनिट, तो पाँच गुणे छः हज़ार, तो छः पंचे कितना तीस हज़ार, यानी जो हमारे कुल वोट डले वो डले हमारे तीस हज़ार, ठीक है। तो अब देखिए अगला क्वेश्चन, एक सौ चालीस के बाद देखिए एक सौ इकतालीस नंबर का प्रश्न कह रहा, एक सौ इकतालीस नंबर का प्रश्न कह रहा, एक चुनाव में दो उम्मीदवारों ने भाग लिया, बीस परसेंट लोगों ने मतदान नहीं किया। समझिए, अच्छा क्वेश्चन है। बीस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे पाँच, यानी कुल वोट कितने हैं? कुल वोट है आपके पाँच, पाँच का बीस परसेंट यानी एक ने क्या नहीं किया, वोट नहीं डाले, वोट नहीं डाले। टोटल वोट है पाँच, पाँच का बीस परसेंट यानी एक ने वोट नहीं डाले, तो डाले वोट कितने, वोट डाले वोट कितने, वोट डाले, वोट डाले वोट कितने, चार, ठीक है, चार वोट डाले और 600 मत क्या हो गए, अवैध घोषित हो गए। अब हमारी बातों को सुनना, वोट डाले चार और चार में होता है वैध और क्या होता है हमारे अवैध होता है। तो वैध अवैध की संख्या कितनी दे रखी है, 600, ठीक है। और हार और जीत, एक ए व्यक्ति है और एक कौन है, बी। अवैध है 600 वोट, जीतने वाले को वैध मतों का 75% मिला। यदि इसको मिला है, ए को मिला है 75%, सिंपल सी बात है, यदि ए को मिला होगा 75% तो बी को कितना मिला होगा, 25%। ये कौन, ये कितने वोटों से जीत जाएगा, ये जीत जाएगा 50% वोटों से। 50% वोटों से नहीं जीता, जीता कितने से है, 2500 वोटों से। 50% का मान 2500, तो 50% फ्रैक्शन एक बटे दो, एक बटे दो का मान हो जाएगा 2500, तो एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, 5000, ठीक है। यानी हमारे वैध मतों की संख्या कितनी आ गई, 5000। कितनी आ गई, 5000। अब बताइए वैध और अवैध जी किसके बराबर हो जाएंगे, चार के बराबर हो जाएंगे। 5000 ये 600, तो जी कितने हो जाएंगे, 5600। इन दोनों का योग किसके बराबर होना चाहिए, चार यूनिट के बराबर। तो चार यूनिट पाँच हज़ार और छः सौ, तो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार और छः सौ जोड़ेंगे तो छप्पन सौ हो जाएगा। तो चार यूनिट बराबर छप्पन सौ, तो एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, चौदह सौ। एक यूनिट बराबर चौदह सौ। तो इसमें पूछा गया कुल वोटों की संख्या, तो कुल वोट कितने थे, पाँच, तो पाँच गुणे कितना कर देंगे, चौदह सौ, तो चौदह पंचे सत्तर, यानी जो कुल वोटों की संख्या आ जाएगी वो आ जाएगी हमारी सात हजार, ठीक है। एक सौ बयालीस नंबर का देखो, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे जिसमें कुल मतदाताओं की संख्या में से पाँच परसेंट ने चुनाव में भाग नहीं लिया। टोटल कितने परसेंट होता है, टोटल होता है सौ परसेंट, ठीक है। भाग नहीं लिया कितने परसेंट लोगों ने नहीं लिया, पाँच परसेंट लोगों ने भाग नहीं लिया। तो भाग कितने लोगों ने लिया, भाग लिया चुनाव में भैया सौ में से पाँच परसेंट लोगों ने भाग नहीं लिया तो कितने लोगों ने लिया होगा, पंचानवे परसेंट लोगों ने भाग लिया होगा, ठीक है। विजयी उम्मीदवार को कितने परसेंट मिला, सैंतालीस परसेंट। अब पंचानवे परसेंट लोगों ने डाला, इस बार परसेंटेज में दे रखा, उसमें निकाल करके नहीं दे रखा, परसेंटेज में दे रखा। तो पंचानवे परसेंट लोगों ने वोट डाला जिसमें होंगे हमारे वैध, सॉरी पंचानवे परसेंट लोगों ने वोट डाला तो इसमें दो उम्मीदवार हैं, एक है ए और एक कौन है बी। आगे जब वैध अवैध कह नहीं रहा, पंचानवे परसेंट लोगों ने वोट डाला तो विजय उम्मीदवार को यानी ये जीतने वाले को कितने परसेंट मिला? अड़तालीस परसेंट। यदि पंचानवे परसेंट में से जीतने वाले को मिले अड़तालीस परसेंट तो बताओ हारने वाले को कितना मिला होगा? सैंतालीस परसेंट। इन दोनों को जोड़ेंगे तो इसके बराबर हो जाएगा। पंचानवे परसेंट में से एक व्यक्ति को मिला अड़तालीस परसेंट और बी को मिला सैंतालीस परसेंट, तो जीतेगा कौन इसमें? ए जीत जाएगा। क्यों? क्योंकि इसको अड़तालीस परसेंट मिले, इसको सैंतालीस परसेंट। जीतेगा कौन? ए। कितने परसेंट वोटों से जीत गया? एक परसेंट। बट एक परसेंट वोटों से नहीं जीता, वो कितने से जीत गया? वो जीत गया चार हज़ार वोटों से। एक परसेंट का मान चार हज़ार, तो एक का मान कितना आ जाएगा? परसेंट आए नीचे दो जीरो, दो जीरो यहाँ हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा? यहाँ पर कितनी जीरो लग जाएंगे? एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है, एक यूनिट का मान इतना आ जाएगा। तो इस बार उन्होंने पूछा है तो हारे हुए उम्मीदवार को कितना मत प्राप्त हुआ, तो कुल वोट हमारे कितने आ गए? चालीस, इतना इक्कीस दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, चार लाख आ गए। कुल वोट हमारे आ गए चार लाख। अब चार लाख में से वो पूछ रहा कि हारने वाले को, तो चार लाख का आप हारने वाले को कितने परसेंट मिला? सैंतालीस परसेंट। बस इसी चार लाख का आप सैंतालीस परसेंट कर दो, सैंतालीस परसेंट आएंगे, नौ दो जीरो, जीरो से जीरो काटेंगे तो ये आएगा four zero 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 into सैंतालीस। तो देखो तीन जीरो तो ये आ ही जाएंगे, ये तीन जीरो है ना, सात चौके अट्ठाईस की आठ हासिल आएंगे दो, चार चौके सोलह, सत्रह और अठारह, इक्कीस दहाई सैकड़ा एक लाख अट्ठासी हज़ार। हारने वाले को कितना मिला? एक लाख अट्ठासी हज़ार। इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखें जरा सवाल एक सौ तैंतालीस नंबर का क्वेश्चन देखें क्या कह रहा है। दो उम्मीदवारों के बीच हुए चुनाव में एक को वैध मतों का पचपन पचपन परसेंट मिला, वैध मतों का पचपन परसेंट मिला, अवैध मतों की कुल संख्या, जो अवैध मतों की संख्या कुल मतों का कितने परसेंट है? बीस परसेंट। यदि कुल मतों की संख्या पचहत्तर सौ हो तो दूसरे उम्मीदवार को मिलने वाले वैध मतों की संख्या कितनी है? क्वेश्चन अच्छे, हम इस क्वेश्चन को कहाँ से शुरुआत करें? तो आपको क्वेश्चन यदि लगाना है तो आप ये देखा करो कि कुल कितने मत हैं, हार जीत वाले तो वैध मतों का होता है। हमारा क्या होता है तरीका देखिए, इसमें कह रहा कि अवैध मतों की कुल संख्या कुल मतों का बीस परसेंट है, तो बीस परसेंट की फ्रैक्शन होती है एक बटे पाँच। तो कुल मत कितने हो गए? कुल मत, मत बोले या वोट, कुल मत हो गए पाँच, पाँच का बीस परसेंट यानी एक क्या हो जाएगा हमारा? अवैध हो जाएगा। पाँच में से एक अवैध हो गया तो वैध बताओ कितने हो जाएंगे? वैध हो जाएंगे चार। वैध कितने हो जाएंगे? चार। अब देखिए जरा क्या कह रहा, अवैध मतों की कुल संख्या कुल मतों का कितने परसेंट?
बीस परसेंट। तो कुल मत हो गए पाँच, पाँच का बीस परसेंट तो अवैध कितना हो? एक, तो वैध कितना हो जाएगा? चार। अब यहाँ पर देखिए कुल मतों की संख्या पाँच नहीं है, सवाल में कितना कह रहा? पचहत्तर सौ कह रहा। तो चार पाँच यूनिट का मान पचहत्तर सौ, एक यूनिट का मान कितना? पंद्रह पंद्रह पचहत्तर, एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा? पंद्रह सौ। तो वैध मतों की संख्या कितनी हो जाएगी इसमें? पंद्रह सौ का गुणा कर पंद्रह चौके साठ, यानी कितना आ जाएगा? वैध मतों की संख्या हो जाएगी छः हजार। अब इसमें एक ए व्यक्ति है और एक बी व्यक्ति है, ठीक है। अब कह रहा है एक को वैध मतों का वैध मत कितने आएगा? छः हजार। छः हजार में से एक को मिला है कितने परसेंट? पचपन परसेंट। यदि दो उम्मीदवार है, यदि इसको मिला है पचपन परसेंट तो सिंपल सी बात इसको कितना मिला होगा सौ में से? पैंतालीस परसेंट। इन दोनों की इसमें पूछ रहा, तब दूसरे उम्मीदवार को मिलने वाले वैध मतों की संख्या कितनी है? आप मुझे बताओ। एक को मिला पचपन परसेंट, दूसरे को मिला पैंतालीस परसेंट, तो इस बार वो कह रहा है कि दूसरे उम्मीदवार को कितना मिला? दूसरे उम्मीदवार को, दूसरे उम्मीदवार को मिला पैंतालीस परसेंट। किसका पैंतालीस परसेंट? वैध मतों का। तो साठ हजार का आप कितने परसेंट कर दो? पैंतालीस परसेंट। परसेंट आए नीचे दो जीरो, ये सही दो जीरो से दो जीरो कट गए, तो पैंतालीस गुणे साठ, जीरो छः पंच तीस के जीरो से छः चौके चौबीस छब्बीस सत्ताईस, यानी हमारा सत्ताईस सौ क्या आ जाएगा आंसर। तो दूसरे उम्मीदवार को संख्या आ जाएगी कितनी? सत्ताईस सौ, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें एक सौ चवालीस, दो उम्मीदवारों के मध्य होने वाले किसी चुनाव में पहले उम्मीदवार को, दो उम्मीदवारों के मध्य होने वाले किसी चुनाव में पहले उम्मीदवार को कुल वैध मतों का अस्सी परसेंट मत मिले। यदि कुल एक लाख अस्सी हजार मतों में से दस परसेंट मत अवैध घोषित हो गए तो दूसरे उम्मीदवार को कितना मिला? देखिए एक सौ चवालीस नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि दो उम्मीदवारों के मध्य होने वाले किसी चुनाव में पहले उम्मीदवार को कुल वैध मतों के कितने परसेंट मिला? अस्सी परसेंट। वैध मत तो बाद में होते हैं, पहले हमें ये तो पता चले कि कुल कितने वोट हैं और कुल कितने वोट डाले गए और डाले गए वोटों में वैध और अवैध कितने हैं, फिर वैध मतों का हार जीत होता है, ठीक है ना। तो कह रहा कि दस परसेंट मत अवैध घोषित हो गए, तो दस परसेंट की फ्रिक्शन होती है एक बटे दस, यानी कुल वोट कितने होंगे? कुल वोट होंगे दस, दस का दस परसेंट यानी एक क्या हो जाएगा? अवैध, यानी कुल वोट डले दस, दस वोट डाले गए, दस में का दस का दस परसेंट यानी एक अवैध हो गया। तो बताओ आप मुझे वैध कितने हो जाएंगे? नौ हो जाएंगे वैध। अब हार जीत वैध मतों से होता है, ये ए है और एक बी है, इसको मिले कितने परसेंट? अस्सी परसेंट मिला। तो सिंपल सी बात है, बी को कितना मिला होगा? बीस परसेंट। यानी वैध मतों से ए को मिला, जीतने वाले को मिला अस्सी परसेंट, तो हारने वाले को कितना मिला होगा? बीस परसेंट। और शुरुआत में दे रहा कुल वोटों की संख्या दस नहीं है, सवाल में कितना कह रहा एक लाख अस्सी हजार, तो एक लाख अस्सी हजार, ठीक है।
अब देखो तो एक यूनिट बराबर जीरो से जीरो कट जाएगा तो अठारह हज़ार आ जाएगा। तो एक यूनिट बराबर अठारह हज़ार, तो वैध मत इसमें कितने का गुणा करा देंगे हम, अठारह हज़ार का गुणा करा देंगे, कुल वैध मत इतना आ जाएगा, ठीक है। लेकिन वो पूछा दूसरे उम्मीदवार के पक्ष में कितने वैध मत पड़े, तो दूसरे उम्मीदवार को 20% वैध मत मिले। 20% किसके वैध का, यानी 9 इंटू अठारह हज़ार का 20% कर निकाल दे तो 20% फिर एक बटे पाँच, तो 9 गुणे अठारह, ठीक है, अठारह हज़ार इंटू एक बटे पाँच। जब इसको हम काटेंगे, ठीक है, तो गुणा करने पर इसका जो आएगा three two four double zero, ठीक है, इसका आप गुणा कर लेना तो आपका जो हो जाएगा आंसर। तो इस वीडियो में हमने मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्नों को हल किया है। तो इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए या हर टाइप के प्रश्नों को, अच्छे प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए या उनका तरीका क्या होगा, ठीक है, तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।